गुड इवनिंग फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, Python Programming की रिवीजन क्लास नंबर नाइन है जो कि आज हम डिस्कस करने वाले हैं। और अगर आप में से किसी जिन लोगों ने अभी हाल ही में हमारा कोर्स ज्वाइन किया, आप सभी सिलेबस बेस्ड वीडियोस कंप्लीट करते रहिए, प्लस आप रिवीजन क्लासेस के वीडियोस भी देखते रहिएगा। तो आज की क्लास में भी हम एक कुछ प्रैक्टिकल प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे इस क्लास के लास्ट में। और उम्मीद है कल एक हमने प्रॉब्लम दिया था, मीन्स एक होमवर्क दिया गया था जिसमें आपको फैक्टोरियल कैलकुलेट करने का प्रोग्राम दिया गया था। अभी तक हमें किसी ने ग्रुप में आ, कोई स्नैपशॉट नहीं भेजा है, मीन्स आप में से किसी ने उसको सॉल्व नहीं किया है। अगर सॉल्व किया हो तो प्लीज़ आप उसको ज़रूर भेजिएगा। जब तक आप छोटी छोटी प्रॉब्लम सॉल्व करना नहीं स्टार्ट करते हैं तब तक आपके अंदर वो थिंकिंग डेवलप नहीं होगी कि प्रोग्राम्स कैसे लिखेंगे या फिर किसी पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने का प्रोग्राम कैसे लिखा जाएगा। ये चीज़ें जब आप खुद से करना स्टार्ट करेंगे तभी ये थिंकिंग आपके अंदर जनरेट होगी। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन देखिए। आज क्वेश्चन हम लिस्ट से रिलेटेड काफी सारे क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं। लिस्ट जो एक डेटा टाइप होता है, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। और इवन अगर आपका लिस्ट डेटा टाइप कंप्लीट हो जाता है तो इससे और अदर डेटा टाइप भी कंप्लीट हो जाएंगे, जैसे कि टपल हो गया, डिक्शनरी हो गया। इस पे बेस अगर कोई क्वेश्चन आता है और लिस्ट का कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है तो आप उसको भी सॉल्व कर लेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, x इक्वल 25, 35 और 45, ये क्या है? एक लिस्ट है। लिस्ट कहाँ पे लिखते हैं? स्क्वायर ब्रैकेट अगर हमने इस्तेमाल किया हुआ है तो ये क्या हो जाएगा, किस टाइप का डेटा टाइप है? लिस्ट है। इसमें इंडेक्सिंग होती है, इंडेक्स वैल्यू जीरो से स्टार्ट होता है, जीरो, वन और टू। इन केस अगर हम यहाँ पे 35 एक्सेस करना चाहते हैं तो हम क्या लिखेंगे, x और इंडेक्स वैल्यू पास करेंगे यहाँ पे वन, तो हमें क्या मिल जाएगा, 35। इन केस अगर हम चाहते हैं इस एलिमेंट में 5 ऐड करना तो हम x index number one plus five लिख देंगे तो हमें आउटपुट क्या मिल जाए, मिल जाएगा 40 मिल जाएगा। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे इंडेक्स नंबर जीरो पे क्या, कौन सा एलिमेंट या कौन सा आइटम है, क्या है इसमें 25 दिया गया, मींस ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। Option B is the right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित कथनों का आउटपुट क्या होगा। यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट्स हैं, इसका आउटपुट आपको बताना है। यहाँ पे भी एक लिस्ट ली गई है, इसमें कुछ एलिमेंट्स हैं 10, 20 एंड 30। यहाँ पे इंडेक्स नंबर वन और इंडेक्स नंबर टू की वैल्यू को ऐड किया गया है। इंडेक्स नंबर जीरो, वन एंड टू ये हो जाएगा। जी प्लीज बताइए जल्दी से, क्या क्वेरी है आपकी? जी पूछिए, क्या क्वेश्चन है आपका?
ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पे इंडेक्स नंबर वन और टू पे कौन कौन सा है? यहाँ पे ज़ीरो है, वन है एंड टू, तो मीन्स ट्वेंटी और प्लस थर्टी आ जाएगा। ट्वेंटी प्लस थर्टी, आउटपुट क्या मिलेगा आपको? Fifty, means option D correct answer है। बिल्कुल सही। आप सब चैट सेक्शन में राइट आंसर्स क्या है कमेंट करते रहिए। वेरी गुड, राइट आंसर्स आ चुके हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, धीरे धीरे आगे जो क्वेश्चंस हैं वो उनका लेवल थोड़ा सा हम टफ करते जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लगभग सिमिलर टाइप का है, बट यहाँ पे स्ट्रिंग वैल्यूज ली गई हैं। इस लिस्ट के अंदर कौन सा है? संडे, मंडे, ट्यूसडे, ये डे नेम्स हैं। तो यहाँ पे इंडेक्स नंबर वन एंड टू की वैल्यू को ऐड किया गया है। अब इस केस में आपको आउटपुट क्या मिलेगा जल्दी से बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इसमें आपको दो अलग अलग वैल्यूज मिलेंगी। पहली तो आएगी मंडे, देन कौन सा आएगा? ट्यूसडे। मीन्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? मंडे और ट्यूसडे आपको एज अ आउटपुट मिलेगा। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन ए आएगा, डी नहीं। बाय मिस्टेक यहाँ पर ऑप्शन डी में भी वही सेम वैल्यू लिख दी गई जो कि गलत है। यहाँ पे ये थर्सडे था, टाइपिंग मिस्टेक कर दी है जिसने भी क्वेश्चन टाइप किया था, तो यहाँ पे थर्सडे होना चाहिए, मंडे एंड थर्सडे दिया गया था। तो ऑप्शन ए बेसिकली इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। मंडे थर्सडे ऑप्शन डी में दिया गया था। ऑप्शन डी जिन लोगों ने मार्क किया सही है, क्योंकि यहाँ पे जो ऑप्शन हैं उसके हिसाब से डी भी सही है और ए भी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित कथनों का आउटपुट क्या होगा? निम्नलिखित स्टेटमेंट का आउटपुट क्या होगा जल्दी से बताइए। अब यहाँ पे देखिए, ये कॉन्सेप्ट आपको समझना चाहिए पहले। इसमें देखो 0.0, comma 1.0, comma 2.0, एक तो ये एलिमेंट दिया गया एक लिस्ट में, दूसरी एक लिस्ट यहाँ पे और है, दूसरी है लिस्ट 4.0, comma 5.0, comma 6.0। अब इसमें इंडेक्सिंग कैसे होगी? वो तो सिंगल इंडेक्स लिस्ट थी जिसमें आपको इजीली पता चल रहा था कि ये इसका इंडेक्स नंबर जीरो है, इसका वन है। तो अब यहाँ पे क्या है, जब इस तरीके से लिस्ट को क्रिएट किया जाता है तो उसमें इस पर्टिकुलर पूरी इंडेक्स का, इस लिस्ट का जो इंडेक्स नंबर है वो हो जाएगा जीरो, और इस पूरे इंडेक्स का इंडेक्स नंबर क्या हो जाएगा? वन। बट यहाँ पे जो एलिमेंट्स हैं इनका इंडेक्स नंबर, इसका इंडेक्स नंबर जीरो है, इसका वन हो जाएगा, इसका टू हो जाएगा। नेक्स्ट अगर नीचे की तरफ देखें तो यहाँ पे इंडेक्स नंबर जीरो है, वन है एंड टू। तो इन केस अगर हमें यहाँ पे टू एक्सेस करना है, टू पॉइंट जीरो हमें चाहिए, तो हम क्या लिखेंगे? एक्स, क्योंकि ये किसके अंदर है? एक्स के अंदर है, तो एक्स, और सबसे पहले ये देखना हमें किस लिस्ट में है, कौन सी सब लिस्ट के अंदर है, जीरो। तो यहाँ पे जीरो पास करेंगे। फिर इस लिस्ट में कौन से इंडेक्स नंबर की वैल्यू चाहिए, हमें ये वैल्यू चाहिए, और इसका इंडेक्स नंबर क्या है, टू, तो यहाँ पे क्या पास कर देंगे, टू। ठीक है, तो हमें क्या मिल जाएगा, टू मिल जाएगा, two point zero, two point zero इसका आउटपुट आ जाएगा। यहाँ पे देखिए क्या दिया गया है, यहाँ पे वन टू दिया गया है, तो आप में से जिनको भी पता है जल्दी से बताइए इससे क्या आपको राइट आंसर मिलने वाला है। वन टू दिया गया है, इसका राइट आंसर क्या होगा? वन एंड टू दिया गया है तो इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए जिनको भी पता है। क्वेश्चन के साथ में अगर आप आंसर चैट सेक्शन में भेजेंगे तो इजीली हमें समझ में आएगा आपने किस क्वेश्चन का राइट आंसर दिया है। वेरी गुड, बिल्कुल सही आंसर आ चुका है, कई बच्चों ने दिया है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। क्या आएगा? 6.0 आएगा। क्यों आएगा 6.0? देखिए ये लिस्ट नंबर कौन सी है, वन से लेना है आपको और उसके इंडेक्स नंबर टू की वैल्यू को एक्सेस करना है। मींस इस, इस वाली लिस्ट से, मींस ये इंडेक्स नंबर वन की लिस्ट से हमें एक्सेस करना है एलिमेंट को जिसका इंडेक्स नंबर क्या है, टू। मींस यहाँ पे इंडेक्स नंबर टू किसका है, सिक्स का, 6.0। तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। Option D is the right answer. आगे भी ऐसे कई सारे क्वेश्चंस हमने रखे हैं जो कि आपको हम चाहते हैं कि ये कॉन्सेप्ट समझ में आए। इस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में हो सकते हैं। जी रुपेन बताइए क्या क्वेरी आपकी, बताइए जल्दी से क्या क्वेश्चन है आपका। चलिए इसको थोड़ा सा इंप्लीमेंट करके देखते हैं तो और बेटर तरीके से आपको समझ में आएगा। और इसमें कुछ एक नया कॉन्सेप्ट भी आपको हम बताते हैं। इसमें एक और नया कॉन्सेप्ट आपको हम बताएंगे। I D L E open करते हैं और हम इसको जस्ट डायरेक्ट इंप्लीमेंट करके देखेंगे। जी उपेन आपका क्या क्वेश्चन है, प्लीज जल्दी से पूछे। एक्स इक्वल यहाँ पे एक, um,
सर वो आगे वाला जो बताया था, वाला क्वेश्चन समझ में नहीं आया।
क्या कह, हाँ ठीक है, तो आप समझ लीजिए अब।
ये नेक्स्ट वाले।
हाँ सेम क्वेश्चन हम फिर से डिस्कस कर रहे हैं, उसी टाइप का है, उसी पैटर्न पे है, आप समझ में आ जाएगा। इसको अच्छे से देखिएगा, प्रैक्टिकली बता रहे हैं कैसे होता है, ठीक है।
ठीक है ठीक।
यहाँ पे हम सबसे पहले एक लिस्ट बना लेते हैं, कॉमा, इसमें एक और लिस्ट दी गई है जिसमें वैल्यू है 4.0 कॉमा 5.0 कॉमा 6.0, ठीक है, ये हमारे पास लिस्ट है। अब हमें यहाँ पे क्या एक्सेस करने के लिए दिया गया है, एक बार क्वेश्चन फिर से देखिए। इसमें दो अलग-अलग वैल्यूज को ऐड किया गया है, zero one one zero, zero one one zero. तो इससे आपको क्या मिलेगा वो देख लीजिए पहले। हम डायरेक्ट यहाँ पे लिख देते हैं, रिजल्ट आपको डायरेक्ट मिल जाएगा। Zero one plus one zero, ठीक है, अब इसको देखो, इसमें क्या आपको आउटपुट मिलने वाला है। यहाँ पे दो लिस्ट हैं, एक लिस्ट के अंदर दो अलग से लिस्ट इंसर्ट की गई हैं। एक तो लिस्ट हमारी यहाँ से यहाँ तक है और दूसरी लिस्ट कहाँ से है, यहाँ से लेके यहाँ तक है। ठीक है, तो पहली वाली इंडेक्स का इंडेक्स नंबर, सो पहली वाली लिस्ट का इंडेक्स नंबर क्या हो जाएगा, जीरो, और इसका इंडेक्स नंबर हो जाएगा वन। ठीक है, इसके बाद अब इन इंडेक्स के अंदर भी अलग अलग वैल्यूज का इंडेक्स नंबर होगा। जैसे इसका इंडेक्स नंबर होगा जीरो, इसका इंडेक्स नंबर क्या है वन, इसका इंडेक्स नंबर क्या है टू। इसी तरह से सेकंड लिस्ट के अंदर भी index number zero, index number one और इंडेक्स नंबर टू। ठीक है, अब यहाँ पे जीरो मीन्स जो सबसे पहली इंडेक्स लिस्ट है, इसमें से हमें एक एलिमेंट एक्सेस करना है जिसका इंडेक्स नंबर क्या है वन। तो वन इंडेक्स नंबर किसका है, वन पॉइंट जीरो का, तो इससे क्या मिल जाएगा वन पॉइंट जीरो प्लस ऐड कर लीजिए। ये किसमें है, ये लिस्ट जिसका इंडेक्स नंबर वन है उससे एलिमेंट उठाना है और उसमें इंडेक्स नंबर जीरो की वैल्यू को एक्सेस करना है। इंडेक्स नंबर जीरो वन में किसका है, ये वन है, और इसमें इंडेक्स नंबर जीरो किसका है, फोर पॉइंट जीरो का, तो यहाँ पे क्या आएगा फोर पॉइंट जीरो। मीन्स फाइनली हमें आउटपुट क्या मिलेगा फाइव पॉइंट जीरो। ठीक है, फाइव पॉइंट जीरो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करते हैं, थोड़ा सा इसको हम चेंज करेंगे और फिर देखते हैं आप में से कितने लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे पाएंगे। यहाँ पे अब हम निगेटिव इंडेक्स यूज करेंगे। निगेटिव इंडेक्स जैसे कि जीरो माइनस वन रख दिया हमने, और इस जगह पे भी हमने क्या रखा, जीरो माइनस वन। अब बताइए इसका राइट आंसर क्या होने वाला है। एक बार फिर से देखिए और बताइए। यहाँ पे हमने क्या पास किया है, one minus one zero minus one. अब हमें इससे क्या आउटपुट मिलेगा, फाइनली इसका आउटपुट क्या आएगा बताइए। जी अहमद बताइए।
हेलो। जी सर, मैं सर आपने जब ये समझाया है, ये समझ में नहीं आया इससे पहले वाला पॉजिटिव पॉजिटिव मार्क्स वाला जो समझाया आपने।
हाँ बताइए। चलो ठीक है, समझ लो, दोबारा से समझो। जैसे कोई लिस्ट होती है ना, तो वन थ्री फाइव सेवन, जब कोई सिंगल लिस्ट होती है तो हम इस तरीके से इंडेक्स नंबर लेते हैं zero one two and three. But किसी एक लिस्ट के अंदर कुछ सब लिस्ट हैं तो सब लिस्ट का एक अलग से इंडेक्स बन जाता है। जैसे एक लिस्ट हमारे पास है, इसके अंदर हमने दो लिस्ट बना दी, जीरो फाइव सिक्स एट, ये हमने बना दिया, कॉमा यहाँ पे। तो अब इस पूरी लिस्ट का एक इंडेक्स नंबर हो जाएगा, इस पूरी लिस्ट का भी एक इंडेक्स नंबर हो जाएगा, और प्लस इनके जो आइटम्स हैं उनके इंडेक्स नंबर अलग से होंगे।
जीरो Yes sir.
ठीक है, अब इनकेस अगर हमें एट एक्सेस करना है तो ये देखना है कौन सी लिस्ट में है, ये जीरोथ लिस्ट में है जिसका इंडेक्स नंबर जीरो है।
Yes sir.
तो हम क्या करेंगे, इनकेस अगर हमने इसको x में स्टोर किया है तो लिखेंगे x सबसे पहले इस लिस्ट का जो ऑर्डर है उसका इंडेक्स नंबर लिख लेंगे जीरो।
Yes sir.
हमें एट चाहिए तो आप देखना है इस लिस्ट में एट का इंडेक्स नंबर क्या है, थ्री, तो हम यहाँ पे थ्री लिख देंगे।
Zero. Three. Yes sir.
आप समझ में आ गया?
Yes sir, अब आ गया।
ठीक है, I hope आप सभी को समझ में आ चुका होगा।
Thank you so much.
अब देखो यहाँ पे मैंने एक दूसरा कॉन्सेप्ट यूज किया हुआ है, इसका आउटपुट क्या होगा कैसे निकालेंगे। देखो इंडेक्स नंबर दो तरह से होते हैं, एक तो निगेटिव इंडेक्स होता है और डिफॉल्ट इंडेक्स हमेशा जीरो से स्टार्ट होता है। निगेटिव इंडेक्स हमेशा पीछे से स्टार्ट होगा, जैसे कि माइनस वन, माइनस टू और माइनस थ्री। ठीक है, यहाँ पे भी माइनस वन, माइनस टू और माइनस थ्री। इसका तो आपको पता है इंडेक्स नंबर क्या है, जीरो, और इसका भी पता है इंडेक्स नंबर क्या है, वन। ठीक है, अब इन केस हमने यहाँ पे रखा है जीरो माइनस वन, तो जीरो मीन्स इस वाली लिस्ट में जीरो माइनस वन किसका इंडेक्स नंबर है, टू का, मीन्स यहाँ से क्या मिलेगा टू पॉइंट जीरो प्लस यहाँ पे इंडेक्स सॉरी लिस्ट नंबर जिसका इंडेक्स नंबर वन है उसमें देखना है हमें, और इसमें कौन सा एलिमेंट देखना है, माइनस वन पोजीशन किसकी है, माइनस वन है सिक्स पॉइंट जीरो की, तो ये सिक्स पॉइंट जीरो मीन्स हमें क्या मिलेगा एट पॉइंट जीरो फाइनली इसका राइट आंसर हो जाएगा अगर हम इस तरह से निगेटिव इंडेक्स पास करते हैं। ठीक है, इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं क्या आता है। थ्री आ रहा है, एक बार देखना पड़ेगा कौन कौन सा एलिमेंट लिया है हमने। आ, वन हो गया, माइनस वन सिक्स, अब ये थ्री क्यों आ रहा है इसको भी देखना पड़ेगा थोड़ा सा। जीरो, ठीक है, टू, वैसे यहाँ पे एट आना चाहिए था बट थ्री पॉइंट जीरो आ रहा है, इसको थोड़ा सा देखना पड़ेगा हमें क्यों ऐसा आ रहा है। जी रवि बताइए, कहीं पे कुछ कंफ्यूजन हो रहा है, इसको थोड़ा सा देखना पड़ेगा हमें।
इसका आंसर तो तेरह आएगा ना सर?
थर्टीन कैसे आएगा?
वहाँ पे टू है।
एंड प्लस होगा फाइव एंड सिक्स।
हमने यहाँ पे निगेटिव इंडेक्स यूज किया है। निगेटिव इंडेक्स से देखो, सबसे पहले एक बार हम यहाँ पे निगेटिव इंडेक्स यूज करके देख लेते हैं हमें वैल्यूज कौन कौन सी मिल रही हैं। तो सबसे पहले हमने रखा है जीरो जीरो, ठीक है, और इसके बाद माइनस वन। तो इससे एग्जैक्ट पता चल जाएगा कि इससे हमें कौन सी वैल्यू मिल रही। टू पॉइंट जीरो आ रहा है इससे, टू पॉइंट जीरो जैसे कि मैंने बताया बताया था कि आ रहा है, ठीक है।
जी जी।
अगला हमें देखना है यहाँ पे एक्स और यहाँ पे ब्रैकेट में पास करेंगे वन और इस जगह पे हम पास करेंगे माइनस वन।
जी सर।
अब इससे देखना है कौन सा वैल्यू निकल के आ रहा है, सिक्स पॉइंट जीरो, ठीक है। तो सिक्स पॉइंट जीरो यहाँ पे निकल के आ रहा है। जैसे कि मैंने बताया था इन दोनों को ऐड करेंगे तो क्या आएगा, सिक्स एट पॉइंट जीरो आना चाहिए था, बट यहाँ पे थ्री पॉइंट जीरो आ रहा है।
सर
एग्जैक्टली वो क्यों आ रहा है वो थोड़ा सा हमें देखना है। जो मैंने निकाला तो वैल्यूज बिल्कुल सही थी, बट इसको एडिशन कर रहे हैं उस टाइम पे कुछ चीजें प्रॉपर नहीं आ रही।
सर यहाँ वन की वैल्यू क्यों नहीं आ रही है सर?
यहाँ पे देखिए निगेटिव इंडेक्स मैंने यूज किया है,
सेकंड वाले में जैसे वन और फिर माइनस वन है तो केवल
तो वन वन का मतलब है कि इस लिस्ट की बात हो रही, इसमें से माइनस वन जिसका इंडेक्स है उस वैल्यू को एक्सेस करना है। तो ये लिस्ट हमारी वन हो गई, ये लिस्ट हमारी जीरो है, ये लिस्ट जीरो है और ये वन है।
जी जी सर जी
इसमें से एलिमेंट कौन सा उठाना है जिसका इंडेक्स नंबर है माइनस वन, तो माइनस वन इंडेक्स किसका हो जाएगा, सिक्स पॉइंट जीरो का।
जी।
जब हम नेगेटिव इंडेक्स लेते हैं तो ये माइनस वन हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा, कुछ इस तरह से रिवर्स ऑर्डर में चलता है। जैसे जब हम पॉजिटिव इंडेक्स वैल्यू लेते हैं तो जीरो से स्टार्ट होता है, जीरो वन एंड टू।
जी।
जब नेगेटिव इंडेक्स लेंगे तो ये रिवर्स साइड से आता है, ठीक है। बट एडिशन करने में आपने देखा सेपरेट वैल्यूज हम निकाल रहे हैं तो सिक्स पॉइंट जीरो आ रहा है, टू पॉइंट जीरो आ रहा है। वैसे इसको हम ऐड करेंगे तो आना चाहिए था एट पॉइंट जीरो। एक बार हम फिर से इसको एग्जीक्यूट करके देख लेते हैं, शायद कहीं कुछ जीरो माइनस वन, ठीक है, वन और माइनस वन, इस बार भी थ्री आ रहा है।
जी।
तो ये थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि ऐसा क्यों हो रहा है, जबकि वैल्यू जब वो प्रिंट कर रहा है तो बिल्कुल सही वैल्यूज आ रही हैं। आप देखिए बिल्कुल सही आ गया। कहीं ना कहीं कुछ कभी कभी मशीन में भी कुछ दिक्कत हो जाती है। जो मैंने बताया तो वही आउटपुट आपको मिल रहा है। देखिए यहाँ पे एट पॉइंट जीरो आ रहा है, ठीक है, क्लियर है। तो आप निगेटिव इंडेक्स भी यूज कर सकते हैं। हाँ, एक और कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपको बताना था मैं थोड़ा सा। जैसे हम इस वैल्यू के लिए निगेटिव इंडेक्स यूज कर रहे हैं, वैसे ही हम आ, लिस्ट के लिए भी, जैसे ये कौन सी लिस्ट है, जीरो है और ये है वन, तो हम चाहें तो इसमें माइनस वन और माइनस टू भी यूज कर सकते हैं। जैसे अभी हमने यूज किया था, इस वाली वैल्यू को ही चेंज कर लेते हैं एक बार फिर से इसी प्रिंट में।
और यहीं पे हम क्या करेंगे, इस बार जीरो की जगह पे हम क्या रखते हैं, माइनस टू, माइनस टू और यहाँ पे रखेंगे माइनस वन। अभी आपको सेम रिजल्ट मिलेगा। ये किसी को समझ में आया हो तो बताइए, ये आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? सेम रिजल्ट मिल रहा है अब भी यहाँ पे। आप में से किसी को समझ में आया कि ये आखिर सेम रिजल्ट हमें क्यों मिल रहा है? इस इंडेक्स नंबर को पास करने पे भी हमें 0.8 आ रहा है और इसमें भी हमें 0.8 मिल रहा है। तो इसका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा समझ लीजिए क्यों आ रहा है। जैसे हम यहाँ पे नंबर्स पर्टिकुलर एलिमेंट के लिए नेगेटिव इंडेक्स यूज करते हैं, वैसे इनके लिए भी तो हम नेगेटिव इंडेक्स यूज कर सकते हैं। जैसे देखो अभी वैसे इसका पॉजिटिव इंडेक्स वैल्यू इस पर्टिकुलर लिस्ट का क्या था, जीरो, और इस पर्टिकुलर लिस्ट का इंडेक्स नंबर क्या था, वन। अगर हम नेगेटिव इंडेक्स यूज करेंगे तो इसके लिए माइनस वन हो जाएगा और इसके लिए माइनस टू हो जाएगा। तो वही तो मैंने किया है, जहां पे जीरो था वहां पे मैंने क्या पास कर दिया, माइनस टू, और जहां पे वन दिया गया था वहां पे माइनस वन पास कर दिया, तो हमें सेम रिजल्ट मिलेगा। ठीक है, तो आई होप समझ में आ गया होगा। निगेटिव इंडेक्स का भी आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। फाइनली इसका आउटपुट क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी देखिए 5.0 आएगा। 5.0 क्यों आ रहा है, देखो यहां से क्या आएगा, ये लिस्ट हमारी जीरो है और ये लिस्ट है वन, इसमें ये वैल्यू आ जाएगी जिसका इंडेक्स नंबर वन है, और इंडेक्स नंबर टू से हमें क्या उठाना है, इंडेक्स नंबर टू से हमें जीरो पोजीशन मीन्स 4.0, तो 1.0 प्लस 4.0 ये हो जाएगा 5.0, मीन्स ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये तो बहुत बेसिक क्वेश्चन है, इससे बेसिक क्वेश्चन दूसरा कोई हो ही नहीं सकता। जस्ट यहाँ पे क्या करना है, दोनों को मल्टीप्लाई कर देना है, फोर इंटू थ्री, यहाँ पे देखिए four into three, three into four किया गया है, थ्री इंटू फोर, तो ये आ जाएगा ट्वेल्व। ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें बताइए क्या होगा राइट आंसर। यहाँ तो बिल्कुल सिंगल लिस्ट ली गई है, zero one two and three. Index number क्या दिया गया है यहाँ पे, three minus index number one, तो थ्री में क्या है नाइन्टी फाइव माइनस वन पे कौन सा है फोर्टी फाइव, तो क्या आएगा नाइन्टी फाइव माइनस फोर्टी फाइव क्या हो जाएगा five zero, fifty, means option C correct answer है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, जो भी क्वेश्चन आपको लगता है कि डाउट है उसमें आपको समझ में नहीं आया, प्लीज आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं या पूछ सकते हैं, बीच में कभी भी आप, आप पूछ सकते हैं।
अगला एक और लिस्ट लिया गया है five four three and two, ये नंबर्स हैं इस लिस्ट के अंदर। इसमें से क्या प्रिंट किया गया, एक्स को प्रिंट किया गया। जब हम एक्स प्रिंट कर देंगे तो पूरी के पूरी लिस्ट के सभी आइटम्स आपको एक साथ मिल जाएंगे, जितने एलिमेंट्स हैं वो एक साथ प्रिंट हो जाएंगे। मींस five four three two one पूरी लिस्ट प्रिंट हो जाएगी। तो अगर इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो क्या आएगा आपको, यहाँ पे ए मिलेगा। जैसे मैंने यहाँ पे कौन सी लिस्ट बनाई थी अभी, एक्स नाम की एक लिस्ट बनाई है। अगर हम यहाँ पे प्रिंट के अंदर प्रिंट एक्स कर देते हैं, सिंपल जस्ट हमने लिखा एक्स, ठीक है, तो आपको देखिए यहाँ पे जो लिस्ट हमने क्रिएट की थी ये वाली सेम इसके सभी एलिमेंट्स आपको एक साथ प्रिंट हो जाएंगे। तो वही यहाँ पे हो रहा है, आपको मिल जाएगा five four three two one, पूरी लिस्ट एक साथ प्रिंट हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब यहां से आपको समझना है जो लिस्ट होती है उसमें कुछ इनबिल्ट फंक्शंस होते हैं। कौन कौन से फंक्शंस हैं उसको जरा एक बार देख लीजिए, कौन कौन से फंक्शंस होते हैं। इसको क्लोज करते हैं और दोबारा से ओपन करेंगे, क्योंकि फंक्शन से रिलेटेड भी कई सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ सकते हैं। कौन कौन से फंक्शंस हैं ये कैसे देखना है, जो इनबिल्ट फंक्शंस होते हैं जिनको हम लिस्ट में यूज कर सकते हैं कभी। X इक्वल एक लिस्ट बनाते हैं और यहाँ पे कुछ नंबर डालेंगे two comma four comma one comma five, ये लिस्ट हमने बना दी। X डॉट जैसे आप यहाँ पे लगाएंगे तो एक लिस्ट आ जाएगी। हाँ, ये देखिए एक लिस्ट आ गई पूरी। इसमें जो इनबिल्ट फंक्शंस हैं वो सारे के सारे फंक्शंस आपको दिख रहे होंगे। कौन कौन से फंक्शंस हैं। अपेंड हमेशा लिस्ट के लास्ट में अगर हमें कोई एलिमेंट ऐड करना है तो अपेंड फंक्शन यूज करेंगे। क्लियर अगर हमें पूरी लिस्ट को एम्प्टी करना है तो हम क्लियर फंक्शन यूज कर सकते हैं। कॉपी, अगर इसी लिस्ट की एक दूसरी कॉपी बनानी है तो कॉपी फंक्शन यूज करेंगे। लिस्ट के अंदर किसी पर्टिकुलर एलिमेंट को काउंट करना है कि वो कितने टाइम से, जैसे टू इस लिस्ट में कितनी बार आया है वो काउंट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे काउंट फंक्शन यूज कर देंगे। अगर दो लिस्ट को आपस में मर्ज करना है, जैसे एक लिस्ट हमारे पास एक्स है दूसरी वाई है, इन दोनों को मर्ज करके एक तीसरी लिस्ट बनाना चाहते हैं या फिर आप किसी एक लिस्ट में ही ये दोनों मर्ज करना चाहते हैं तो आप एक्सटेंड कर सकते हैं। जैसे हमने लिखा एक्स डॉट एक्सटेंड और ब्रैकेट में क्या पास कर दिया वाई, तो अब क्या होगा, वाई के एलिमेंट भी एक्स में ऐड हो जाएंगे। एक्स में जो भी एलिमेंट्स थे, जैसे मान लीजिए एक्स के अंदर जो लिस्ट हमने बनाई थी वन टू थ्री, इसमें ये नंबर्स थे, और वाई एक हमारे पास लिस्ट है, इसमें कुछ नंबर्स हैं फोर कॉमा फाइव, ये एलिमेंट्स हैं। अगर हम इस फंक्शन को एक्सटेंड फंक्शन को यूज कर लेंगे तो उसके बाद एक्स में कौन कौन से एलिमेंट्स आ जाएंगे, वन टू थ्री, और इसके साथ साथ इसमें फोर एंड फाइव भी आ जाएगा। ऐसे आगे क्वेश्चंस हैं जिनको हम प्रैक्टिकली बताएंगे भी, आज की क्लास में हमने रखा है।
तो कई सारे फ़ंक्शंस हैं। इंडेक्स, आप किसी एलिमेंट का इंडेक्स नंबर पता करना चाहते हैं, जैसे आमतौर पे आपको पता है zero, one and two and three and four, इसका इंडेक्स नंबर हो जाएगा। अब आप चाहते हो कि थ्री का इंडेक्स नंबर क्या है ये पता करना है, तो आप क्या लिखेंगे, एक्स डॉट इंडेक्स, इंडेक्स और ब्रैकेट में वो नंबर पास कर देंगे जिस नंबर का आप इंडेक्स नंबर फाइंड आउट करना चाहते हो। तो अगर हम ये एग्जीक्यूट करेंगे तो थ्री का इंडेक्स नंबर क्या है, टू, तो आपको क्या मिलेगा आउटपुट, टू मिल जाएगा। इसी तरह से इंसर्ट होता है। इंसर्ट जैसे कि हमारे पास एक लिस्ट बनी हुई है, हमें लगता है कि एक एक करके हम एग्जीक्यूट करते जाए तो ज्यादा बेटर तरीके से आपको समझ में आएगा। ठीक है, अपेंड सबसे पहले करके देखते हैं। अपेंड में हम क्या करेंगे, जैसे कि टू फोर वन फाइव है, इसमें हम सिक्स ऐड करना चाहते हैं, जस्ट हम यहाँ पे सिक्स लिखेंगे और एंटर कर देंगे। इस बार अगर हम एक्स को प्रिंट करते हैं तो देखिए यहाँ पे क्या आ रहे हैं। अपेंड किया, अपेंड क्या करता है, हमेशा लिस्ट के लास्ट में वो नंबर ऐड कर देगा जिसको आप यहाँ पर पास करते हैं। तो पहले से हमारे पास टू से फाइव तक नंबर्स थे, टू से फाइव तक सभी नंबर्स हैं और सिक्स लास्ट में ऐड हो गया। ठीक, अगला फंक्शन देखिए कौन सा है। अभी हमारे पास ये अपडेटेड लिस्ट है, आगे जो भी कुछ ऑपरेशंस होंगे वो इसी लिस्ट पे होंगे। एक्स डॉट, जैसे हमने यहाँ पे कुछ दूसरा फंक्शन ले लिया, क्लियर से डायरेक्ट पूरी एलिमेंट चले जाएँगे, कॉपी से आप दूसरी एक कॉपी बना सकते हो इसकी। काउंट यहाँ पे यूज कर लेते हैं। काउंट जैसे कि हमें काउंट करना है इस लिस्ट में, वन कितने टाइम से या टू कितने टाइम से, हालाँकि इन सभी में तो वन वन टाइम सारे एलिमेंट्स हैं, बट आप किसी भी नंबर को काउंट करना चाहते हो कि फाइव कितने टाइम से, तो वन टाइम है तो इसका आउटपुट क्या मिल जाएगा, वन। यहाँ पे आउटपुट क्या आ रहा है, वन। ये नंबर ऑफ एलिमेंट्स, एक पर्टिकुलर एलिमेंट कितने टाइम्स है उस लिस्ट के अंदर, ये काउंट करने के लिए हम काउंट फंक्शन यूज कर लेते हैं। हाँ, काउंट को आप ये याद रखिएगा, ये ऐसा नहीं करता है कि उस पूरी लिस्ट के सभी एलिमेंट्स को काउंट करके बता देगा कि इसमें फाइव एलिमेंट्स हैं, सिक्स एलिमेंट्स हैं, ऐसा नहीं है। ये क्या करता है, ये जो भी आप एलिमेंट पास करोगे उस वो एलिमेंट कितनी बार यहाँ पे आया है ये काउंट करके आपको बता देगा। तो ये हो गया काउंट। अगला कोई फंक्शन देख लेते हैं कौन सा है। इसका कॉन्सेप्ट आपको पता होना बहुत जरूरी है क्योंकि इस पे बेस्ड कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं और इवन जो लिस्ट में हम कर रहे हैं यही आपको टपल में मिल जाएगा। टपल, टपल में हालाँकि फंक्शन चेंज होंगे क्योंकि वो म्यूटेबल नहीं होता है, इम्यूटेबल है।
तो यहाँ पे एक्सटेंड हमने चलिए एक्सटेंड भी करके देख लेते हैं। एक्सटेंड जो हमने बताया था, एक्सटेंड, बट एक्सटेंड के लिए सबसे पहले हमारे पास एक लिस्ट और होनी चाहिए थी, तो एक और लिस्ट हम बना लेते हैं पहले। इस बार हम यहाँ पे क्या करेंगे, सेवन कॉमा एट कॉमा नाइन, ये हमने एक नई लिस्ट बना दी वाई, और हम चाहते हैं कि इन एलिमेंट्स को हम एक्स के अंदर ही ऐड कर दें। एक्सटेंड यहाँ पे लिखेंगे और जस्ट ब्रेसेस के अंदर हम क्या पास करेंगे, वाई। वाई पास करते हैं तो अब एक्स की वैल्यू अपडेट हो चुकी है। ये लिस्ट आपको दिखेगी यहाँ पे। पहले हमारे पास एक्स के अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स थे, two four one five and six. अभी हमारे पास क्या है, सेवन एट और नाइन भी इसके अंदर ऐड हो गया। तो एक्सटेंड फंक्शन कब यूज करेंगे, जब हमें दो लिस्ट को आपस में मर्ज करना हो। जब दो लिस्ट को आपस में मर्ज करना है देन आप एक्सटेंड फंक्शन को यूज कर सकते हैं। तो ये हो गया एक्सटेंड। नेक्स्ट देख लीजिए कौन सा फंक्शन है। एक्सटेंड के बाद आता है इंडेक्स। अब ये इंडेक्स कैसे काम करता है, जैसे हमें यहाँ पे दिया गया है सेवन, सेवन का इंडेक्स नंबर फाइंड आउट करना चाहते हैं, क्या है सेवन का इंडेक्स नंबर क्या है, फाइव। अगर आप इसको काउंट भी करते हैं तो टू का इंडेक्स नंबर क्या है, टू का इंडेक्स नंबर है जीरो, फोर का है one, two, three, four and five, eight and nine. तो सेवन का इंडेक्स नंबर क्या है, फाइव। तो आपको इंडेक्स नंबर मिल जाएगा किसी भी एलिमेंट का अगर आप इस फंक्शन को यूज करते हैं तो। इसी तरह से कुछ और फंक्शंस भी देख लेते हैं यहाँ पे। इंडेक्स के बाद आता है इंसर्ट। इंसर्ट क्या है, इंसर्ट जैसे कि हम चाहते हैं, इसमें अभी जीरो तो नहीं है तो जीरो ही हम फर्स्ट मीन्स फोर की जगह पे हम जीरो लेके आएंगे। फोर भी रहेगा बट हम इंडेक्स नंबर वन की पोजीशन पे क्या इंसर्ट करना चाहते हैं, जीरो। फोर रहेगा, फोर शिफ्ट हो जाएगा। आप देखो क्या है, अगर इन दोनों लिस्ट को आपस में कंपेयर करेंगे, यहाँ पे जो लिस्ट हमारे पास है तो पहले क्या था टू फोर, अभी क्या है टू जीरो, ये फोर इधर शिफ्ट हो गया है क्योंकि हमने क्या पास किया, ये इंडेक्स वैल्यू थी, किस लोकेशन पे हमें नंबर इंसर्ट करना और कौन सा नंबर इंसर्ट या एलिमेंट इंसर्ट करना है। इवन आप यहाँ चाहें तो कैरेक्टर भी इंसर्ट कर सकते थे, ऐसा भी किया जा सकता है। तो हमें इंडेक्स नंबर वन पे क्या इंसर्ट करना था, जीरो, तो इंडेक्स नंबर वन पे जीरो इंसर्ट हो गया और पहले से इंडेक्स नंबर वन में जो एलिमेंट था उसको इधर शिफ्ट कर दिया गया राइट साइड में। तो इंसर्ट फंक्शन का यूज करके आप लिस्ट में एलिमेंट को किसी पार्टिकुलर इंडेक्स पोजीशन पे इंसर्ट कर सकते हैं। ठीक है, कुछ और फंक्शंस हैं वो भी जल्दी से देखें, फिर आगे की क्लास कंटिन्यू करेंगे।
जी रवि बताइए।
सर इंसर्ट ये समझ में नहीं आया कैसे किस प्रकार से हुआ है।
देखो इन दोनों में कंपेयर करो, अभी क्या है, index number zero one and two three four five six seven, ये इंडेक्स नंबर्स हैं। फोर, फोर का इंडेक्स नंबर क्या है, वन, बट हम चाहते हैं कि इंडेक्स नंबर वन पे क्या स्टोर हो जाए, जीरो इंसर्ट हो जाए।
जी सर। वन।
हम इंसर्ट करना चाहते हैं इंडेक्स नंबर वन पे जीरो इंसर्ट करना चाहते हैं। तो इस केस में क्या होगा, जब आप इंसर्ट करोगे तो पहले जो इंडेक्स नंबर वन पे रहेगा वो राइट में शिफ्ट हो जाएगा, उसका इंडेक्स नंबर चेंज हो जाएगा। अब इसका इंडेक्स नंबर हो जाएगा टू, फिर इसका हो जाएगा three four five six seven and eight, इस तरह से चेंज हो जाएगा। तो अगर आप नीचे देखोगे तो टू तो सेम पोजीशन पे है, फोर की जगह पे क्या आ गया है जीरो, और वन की जगह पे क्या आ जाएगा फोर, मीन्स ये राइट साइड में शिफ्ट हो जाएगा। और जो हम यहाँ पे पास करेंगे इंडेक्स नंबर, कौन से इंडेक्स नंबर पे ये वाली वैल्यू जानी चाहिए, उस जगह पे ये नया नंबर इंसर्ट हो जाएगा। आई होप क्लियर समझ में आ गया होगा। तो इंसर्ट फंक्शन से आप किसी भी लिस्ट में किसी पर्टिकुलर इंडेक्स पोजीशन पे कोई भी वैल्यू आप जोड़ सकते हो, इंसर्ट कर सकते हो। कुछ और एक आध फंक्शन देख लेते हैं जल्दी से, फिर आ, इस क्लास को आगे कंटिन्यू करेंगे। इंसर्ट के बाद आता है पॉप। पॉप और रिमूव, इन दोनों में एक छोटा सा डिफरेंस देखिएगा। पॉप में एक और चीज हम बताते हैं, जैसे हमने कर दिया y इक्वल, जैसे हमें यहाँ से फोर हटाना है, इस लिस्ट में से हम फोर रिमूव करना चाहते हैं और इस फोर को हम y में स्टोर भी करना चाहते हैं, तो पॉप के थ्रू ऐसा किया जा सकता है। वैसे यहाँ पे फोर का इंडेक्स नंबर क्या है, zero one and two, index number four का क्या है टू, तो अगर हम यहाँ पे टू पास कर देते हैं इंडेक्स नंबर, इंटर करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, y को जब प्रिंट करते हैं तो फोर आ गया इसमें, देखिए y में क्या आ गया फोर। ठीक है, हो सकता है आपको ना दिख रहा हो थोड़ा सा, तो इसको ऊपर की तरफ शिफ्ट कर लेते हैं। ठीक है, तो ये पॉप हो गया। पॉप से आप किसी भी एलिमेंट को लिस्ट से निकाल सकते हैं यूजिंग इंडेक्स नंबर। आपको यहाँ पे एज अ पैरामीटर क्या पास, पास करना है, इंडेक्स नंबर। नेक्स्ट हम यहाँ पे एक रिमूव यूज कर लेते हैं, एक्स डॉट रिमूव। अब रिमूव में डायरेक्ट आप एलिमेंट पास कर सकते हो, जैसे हमें सेवन निकालना है, इसमें से रिमूव करना है, हटाना है, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे सेवन, डायरेक्ट हम यहाँ पे सेवन उस नंबर को लिख देंगे। जबकि पॉप में भी वही सेम होता है। यहाँ पे देखिए, तो यहाँ से देखिए फोर भी मिसिंग है, इसमें फोर नहीं है, गायब हो चुका है क्योंकि हमने पॉप कर दिया था। और इस बार हमने रिमूव फंक्शन का यूज करके सेवन को भी रिमूव कर दिया है, तो यहाँ पे आपको सेवन भी नहीं दिखेगा, इस लिस्ट में सेवन भी नहीं है। तो रिमूव और पॉप दोनों ही एलिमेंट को रिमूव कर देते हैं लिस्ट से, बस रिमूव करने का तरीका अलग है। पॉप में हम उस एलिमेंट का इंडेक्स नंबर पास करते हैं जिसको रिमूव करना है, जबकि रिमूव में हम डायरेक्ट वो एलिमेंट पास कर देते हैं जिसको हमें लिस्ट से रिमूव करना है।
ठीक है, इसके बाद कुछ एक आध और फंक्शन बचा है, उसको भी देख लेते हैं। और रिमूव के बाद आता है रिवर्स। रिवर्स कर देंगे तो क्या होगा, पूरी की पूरी लिस्ट रिवर्स हो जाएगी। रिवर्स में आपको कोई पैरामीटर नहीं पास करना है, जस्ट आप ऐसे कर दीजिए, एक्स आपको अब चेंज दिखेगा। यहाँ पे कोई पैरामीटर हमने पास नहीं किया, देखिए, क्योंकि रिवर्स में कोई पैरामीटर वैल्यू आपको पास नहीं करनी है। यहाँ पे पहले क्या था two zero one five six eight nine, अभी क्या है eight nine six five one zero two, ये जस्ट उल्टा हो गया, तो रिवर्स ऐसे यूज कर सकते हैं। एक और फंक्शन है सॉर्ट, जिससे आप इसको अल्फा एक ऑर्डर में सॉर्ट कर सकते हैं। जैसे एक्स डॉट सॉर्ट हमने लिख दिया तो अब ये सॉर्टेड ऑर्डर में आ जाएगा। एक्स को प्रिंट करें तो देखिए आप ये दिखेगा आपको सॉर्टेड ऑर्डर में आ गया। एलिमेंट्स जितने भी हैं वो सॉर्टेड ऑर्डर में आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। तो ऐसा आप कर सकते हो। ये सभी क्या है, लिस्ट के इनबिल्ट फंक्शंस होते हैं। चलिए अब आगे कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पे अपेंड क्या किया गया, वन, तो मींस इस लिस्ट में एक और ऐड हो जाएगा, टू के बाद कॉमा क्या आ जाएगा, वन। तो ऐसा कौन सा वैल्यू है यहाँ पे, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे एक वन ऐड हो जाएगा। तो अपेंड फंक्शन क्या करता है, हमेशा लिस्ट के लास्ट में कोई भी एलिमेंट ऐड करेगा जिसको एज अ पैरामीटर यहाँ पे पास किया जाता है। वन पास किया गया तो यहाँ पे वन ऐड कर दिया, फाइव पास कर दिया तो इस जगह पे क्या आता है, फाइव। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। आगे ऐसे कई सारे क्वेश्चंस अब आपको देखने को मिलेंगे और सारे फंक्शंस हमने एक्सप्लेन कर दिए। अब आपको देखना है और बताना है इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। इसी वजह से मैंने एक्सप्लेन किया ताकि ये क्वेश्चंस आप समझ पाओ, इसके राइट आंसर दे पाओ। फाइव फोर थ्री टू और यहाँ पे क्या यूज किया गया, इंसर्ट वन कॉमा जीरो। अब बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, क्या राइट आंसर होगा? आ, वेद प्रकाश जी अगर आपको समझ में आ गया प्लीज बताइए। आरिफ अगर आपको समझ में आ गया, उत्कर्ष, रवि, जिनको भी ये कॉन्सेप्ट समझ में आया, एस खान, सिवाय सिंह, तृप्ति, आप में से जिनको भी इंसर्ट फंक्शन समझ में आ गया है बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। कॉल रिक्वेस्ट कीजिए और बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। जी बताइए क्या होगा राइट आंसर इसका?
बी।
बी राइट आंसर होगा। चलिए बी मार्क कर लेते हैं। बिल्कुल सही बताया आपने, बी बिल्कुल सही आंसर बताया आपने। क्या होगा देखिए, इंडेक्स नंबर वन पे क्या ऐड हो जाएगा, जीरो, तो इंडेक्स नंबर वन पे जीरो ऐड हो गया। वेरी गुड, मींस आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। जी अहमद बताइए क्या होगा, बी ऑप्शन सही है?
यस सर बी होगा।
कंफर्म हो चुका है कि बी सही है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं और फिर आप उस नेक्स्ट वाले क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा। रिमूव फंक्शन यहाँ पे यूज किया गया है लिस्ट में, रिमूव, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है?
बहुत बेसिक क्वेश्चन है। ये क्या करेगा, टू हमने पास कर दिया यहाँ पे, तो ये टू को हटा देगा, रिमूव कर देगा, means four, five, four and three, ये एलिमेंट्स आपके पास बचेंगे। Yes Ravi,
Option C sir. आ, आप नहीं आप option B option B.
option C, option B, ठीक है, हाँ ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, बिल्कुल सही।
बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए और बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, यहाँ पे पॉप हमने यूज किया है। अब पॉप का बताइए क्या राइट आंसर होगा। इसीलिए मैंने एक साथ सभी फंक्शन एक्सप्लेन कर दिए क्योंकि इससे रिलेटेड आज हमने क्वेश्चंस रखे हैं। पॉप करेंगे किसको, इंडेक्स नंबर थ्री को। पॉप किसको करना है हमें, इंडेक्स नंबर थ्री को पॉप करना है। तो सबसे पहले आपको इंडेक्स नंबर पता होना चाहिए, zero one two and three, means two को निकाल दिया जाएगा यहाँ से। जी बताइए।
Answer C.
Answer C, option C बिल्कुल सही, टू प्रिंट करेगा ये, बिल्कुल सही बताया आपने। चलिए एक और क्वेश्चन पूछ लेते हैं इसी टाइम पे। अब बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। पॉप में तो समझ में आ गया, मैंने क्या लिखा है यहाँ पे, sorry reverse by mistake copy कर लिया, यहाँ पे हम रिमूव लिखेंगे। अब बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। आप में से जिनको भी पता है,
एक्स की सारी वैल्यू डिलीट हो जाएँगी, हट जाएँगी।
एक्स की सारी वैल्यूज डिलीट हो जाएँगी, एक्स डॉट रिमूव,
जी।
ठीक है। अगर हम यहाँ पे कोई नंबर पास कर दें, जैसे कि फाइव हमने पास कर दिया,
तो नंबर क्रॉस हटेगा।
हमें आउटपुट मिलेगा यहाँ पे कुछ। अगर हम इसको एग्जीक्यूट करते हैं तो हमें आउटपुट कोई मिलेगा,
हाँ जी मिलेगा।
क्या मिलेगा? और अगर हमने यहाँ पे लिखा है प्रिंट और इस जगह पे लिखेंगे एक्स डॉट पॉप और ब्रैकेट में हम पास कर देते हैं टू, और हमारे पास जो लिस्ट है वो आप अभी देख लीजिए, ये लिस्ट है हमारे पास, यहाँ पे लिस्ट दी गई है। तो अब हमें आउटपुट क्या मिलेगा, कोई आउटपुट आएगा या नहीं आएगा?
ये कॉन्सेप्ट आपको समझना है। यहाँ पे देखिए टू आ रहा है, यहाँ पे नन आ रहा है। मैंने शुरुआत में ही बताया था कि पॉप के थ्रू जो वैल्यू पॉप होती है उसको हम किसी दूसरे वेरिएबल में स्टोर भी कर सकते हैं, उसको चाहे तो रीयूज कर सकते हैं। जैसे मैंने वहां पे बताया था x equal x dot pop, ये किया था हमने यहाँ पे, जैसे कि पास कर दिया, मान लीजिए फाइव पास कर दिया, समथिंग कोई भी नंबर पास कर देंगे तो ये किसमें चला जाएगा, y के अंदर। हालांकि इसमें पॉप हो चुका है, इसमें कोई नंबर नहीं है, ये इंडेक्स गलत हमने पास कर दिया, इंडेक्स नंबर यहाँ पे पास करना था क्योंकि इसमें फाइव इंडेक्स नहीं है, तो हम इस जगह पे टू पास कर देंगे। तो अब ये वैल्यू इंडेक्स नंबर टू पे जो वैल्यू थी उसको पॉप भी कर देगा प्लस y में स्टोर भी कर देता है। बट अगर हम यहाँ पे रिमूव यूज करेंगे तो ये काम नहीं करेगा। y equal x dot remove, ये एक तरह से फंक्शन, जो पॉप फंक्शन होता है वैल्यू रिटर्न करता है और ये वैल्यू को रिटर्न नहीं करता है। बस ये आपको ध्यान रखना है थोड़ा सा। यहाँ पे कोई नंबर पास कर देते हैं, जैसे कि रिमूव में एट हमें रिमूव करना है। Y की वैल्यू प्रिंट कर रहे हैं, कुछ नहीं आ रहा। देखिए y को हम प्रिंट करेंगे तो कुछ नहीं आएगा क्योंकि ये रिटर्न नहीं करता, इस वजह से y के अंदर कुछ भी स्टोर नहीं किया है। ठीक, तो आपको आई होप रिमूव और पॉप में कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। इसका राइट आंसर टू बिल्कुल सही है, टू आई सी ऑप्शन सी करेक्ट होगा।
टू।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। इंडेक्स फंक्शन क्या करता है, zero one two three four, index one, ये क्या करेगा, इससे हमें क्या मिलता है, आउटपुट क्या आने वाला है, वन आएगा, टू आएगा, थ्री या फिर फोर।
वन वन आएगा सर।
वन आएगा। चलिए एक लोगों का आंसर आ चुका है, और किसी का बताइए जिसको भी समझ में आ गया इंडेक्स फंक्शन क्या करता है। एक तो आंसर आ गया वन जो कि गलत है, और दूसरा आंसर अगर आपको पता है तो बताइए। इसका राइट आंसर क्या है, इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन ए फोर, फोर आएगा राइट आंसर। ठीक है, अभी मैंने राइट आंसर बता दिया है। फोर क्यों आएगा, यहाँ पे जो नंबर पास करते हैं ना उसका इंडेक्स नंबर बताता है ये।
हाँ।
इंडेक्स फंक्शन क्या करता है, जो नंबर यहाँ पे पास करेंगे उसका इंडेक्स नंबर बताएगा। तो यहाँ पे क्या पास किया गया, वन पास किया गया, और वन का इंडेक्स नंबर क्या है, फोर है, तो क्या मिलेगा हमें, फोर मिल जाएगा। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, राइट। वन नहीं होगा, इसमें क्या होगा, फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब बताइए एक्सटेंड हमने यहाँ पे फंक्शन यूज किया हुआ है, एक्सटेंड का राइट आंसर क्या है, एक्स डॉट एक्सटेंड।
जिनको भी कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा प्लीज आप लोग रिक्वेस्ट कीजिए, पूछिए। जब तक पूछेंगे नहीं, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, तब तक आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं डेवलप होगा।
Answer number D.
Answer number D, very good. देखिए यहाँ पे x को ही एक्सटेंड कर दिया गया है, तो x को जब हम एक्सटेंड कर देंगे तो यहाँ पे क्या होगा, ये डबल टाइम्स आ जाएंगे, 5 4 3 2 1 और 5 4 3 2 1। तो यहाँ पे देखिए पहले तो ये हो गया, दूसरा ये हो गया। बिल्कुल सही बताया आपने, very good. Option D is the right answer. Next question देखिए, और एक्सटेंड एक बार फिर से यूज किया गया। अब देखते हैं आप में से कितने लोग माइंड यूज करते हैं, ये माइंड वाला गेम है। जी रवि बताइए। ये तो बिल्कुल सिंपल है, अगर ये भी समझ में नहीं आया तो शायद ही कोई क्वेश्चन समझ में आए। जस्ट सेम टू सेम एक तरह से कॉपी पेस्ट है। इसमें x के साथ y को एक्सटेंड किया गया है, तो x में क्या है 5 4 3 2 1, तो 5 4 3 2 1 आ जाएगा, 0 5 and 10।
Answer
Option क्या आएगा, डी,
ए.
ऑप्शन ए आएगा यहाँ पे, ठीक है। Option A is the right answer. तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे देखते हैं, फिर आप लोग बताइएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। अब यहाँ पे जिसने माइंड यूज किया वही राइट आंसर दे पाएगा। काफी लोग इसमें कंफ्यूज होने वाले हैं।
सर डी यहाँ पे क्यों नहीं आ सकता है?
किसमें? इसमें डी क्यों नहीं आ सकता, एक बार इनका कॉन्सेप्ट क्लियर कर दें।
पिछले यही जो
डी इसलिए नहीं आएगा क्योंकि हम y के एलिमेंट को किसमें एक्सटेंड कर रहे हैं, x में एक्सटेंड कर रहे हैं। तो सबसे पहले x के एलिमेंट्स आएंगे, उसके बाद y के एलिमेंट्स आएंगे, इस वजह से इसमें d करेक्ट नहीं होगा। अगर हमने यहाँ पे लिखा होता x की जगह पे y, y डॉट एक्सटेंड, ठीक है, और फिर यहाँ पे x लिखते तो उस केस में क्या होगा, सबसे पहले y के एलिमेंट्स आते हैं, देन x के आते हैं। क्लियर हो गया?
सर इंडेक्स का मेरा जो क्वेश्चन गलत गया है वो इसलिए इसमें देखिए मैं एक ही बता रहा हूँ एलिमेंट two four one five six seven eight nine index value seven, इसका आंसर क्या आएगा?
हाँ, एक बार फिर से क्वेश्चन रिपीट कीजिए, क्या है?
सीरियल से बता रहा हूँ, two four one five one five
Two four hmm one five
six seven
six seven
eight nine.
eight nine, ठीक है। ये एलिमेंट्स हैं, सेपरेट है, कॉमा लगा हुआ है सभी में।
और ये लिस्ट होनी चाहिए, लिस्ट है ना?
जी जी सर।
ठीक है, हाँ।
नाइन तक है, नाइन तक है, एट नाइन। इसका इंडे एक्स इंडेक्स सेवन है, इसका आंसर आउटपुट क्या आएगा सर?
क्या है?
इंडेक्स सेवन रहेगा।
X dot index seven,
जी।
index seven ये है ना, तो सेवन का इंडेक्स नंबर आपको बता देगा।
जी।
सेवन का इंडेक्स नंबर आप देख लीजिए, zero one two three four five six, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा सिक्स।
आउटपुट में सर आप
यहाँ पे जो नंबर पास करेंगे उसका इंडेक्स वैल्यू बता देगा।
शायद मैं गलत वैल्यू लिख लिया था वहाँ आउटपुट में ना, तभी तो मैं गलत बता दिया।
चलिए ठीक है, आगे कंटिन्यू करते हैं इसको। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन, हम्म ठीक है, इस वाले क्वेश्चन को देखिए और बताइए, देखते हैं आप में से कितने लोग बिल्कुल सही कॉन्सेप्ट को समझ चुके हैं। जिसको भी समझ में आ गया राइट आंसर है, प्लीज कॉल रिक्वेस्ट कीजिए, वो जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। इतना टाइम नहीं लगना चाहिए जी। चलिए राबिया का रिक्वेस्ट आ गया है, अब बताइए क्या होगा राइट आंसर, जल्दी से बोलिए, बाकी लोग भी क्यों में हैं।
Sir A.
A right answer है। चलिए एक आंसर हम नोट करते जाते हैं ताकि अब याद रखना आपने क्या बताया था। अहमद आप बताइए जल्दी से।
सर ए होगा।
ए होगा, चलिए ए के साथ दो लोग हो गए। रवि आप बताइए, जल्दी बोलिए, बाकी लोग भी क्यों में हैं।
Option A sir.
ठीक है, तृप्ति आप बताइए राइट आंसर क्या है। आपको तो मैम पक्का समझ में आ गया होगा, बिल्कुल सही आंसर आने वाला है।
डी।
वेरी गुड, बिल्कुल सही आंसर दिया है। अब आप थोड़ा सा इन लोगों को बता दीजिए कि डी क्यों होगा।
प्रिंट वैल्यू वाई की मंगा रहा है, एक्स की नहीं मंगा रहा है।
राइट, समझ में आए? बाकी लोग जो एस बोल रहे थे, यहाँ पे देखो एक्सटेंड किया गया किसको, एक्स को वाई के साथ, बट प्रिंट किसको किया है, वाई को। तो अभी अगर हम एक्स को प्रिंट करेंगे तो हमें चेंजेस मिलेंगे, एक्स को अगर हम चेंज, प्रिंट करेंगे तो हमें ये मिलेगा ऑप्शन ए, बट यहाँ पे प्रिंट क्या किया गया, वाई, तो वाई में तो कुछ एक्सटेंड किया ही नहीं गया है, इस वजह से ऑप्शन डी राइट आंसर है। तो इस तरीके से आपको थोड़ा सा कुछ ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो लग रहा होगा बिल्कुल सही आपको पता है राइट आंसर, बट आप गलत करके आओगे, तो उसको अच्छे से थोड़ा सा पहले रीड करना फिर बताना राइट आंसर। जी बताइए।
ठीक है, अगला अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसका राइट आंसर क्या होगा? ये तो बहुत सिमिलर क्वेश्चन है, बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है ये। तो इसमें देखो y के साथ किसको एक्सटेंड किया गया है? X को। अभी भी जिनको थोड़ा बहुत कंफ्यूजन है इस क्वेश्चन से क्लियर हो जाएगा। प्लीज जल्दी से बोलिए क्या है राइट आंसर?
हेलो।
जी बताइए राइट आंसर क्या है, जल्दी से बोलिए, बाकी लोग भी क्यू में हैं। यस प्लीज बताइए।
Option B.
Option B is the right answer. Very good, बिल्कुल सही बताया आपने। देखिए y के साथ x को एक्सटेंड किया गया तो सबसे पहले y के एलिमेंट्स आएंगे, then x के एलिमेंट्स आएंगे। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, I hope बाकी सबको समझ में आ गया होगा यहाँ पे बी राइट क्यों है। अगर नहीं आया तो आप कॉल रिक्वेस्ट कर सकते हैं। यस अहमद बताइए प्लीज, थोड़ा सा फास्ट। जो लोग भी रिक्वेस्ट करते हैं उनका क्वेश्चन रेडी रहना चाहिए, इमीडिएट आप पूछो क्योंकि इसमें टाइम लॉस होता है बहुत सारा।
सर पीछे वाले क्वेश्चन में सर हमने वाई को प्रिंट कराया गया है, है ना?
हाँ, वाई को प्रिंट कराया गया है, ठीक है।
ये तो सर नीचे वाला आना चाहिए ना डी ऑप्शन में, जब प्रिंट जो
डी ऑप्शन नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे ये भी तो देखो एक्सटेंड किसके साथ किया गया है, y को तो एक्सटेंड किया गया है, y में ही तो x की वैल्यू को जोड़ा गया है।
बट सर बट सर उससे पीछे वाला जो क्वेश्चन था उसमें भी तो इस तरह का था ना, प्रिंट एक्स.
अरे बेटा ये तो देखो यहाँ पे, यहाँ पे एक्सटेंड किया गया था x को, तो x के साथ y के एलिमेंट को ऐड कर दिया गया, बट प्रिंट किसको कर लिया, y को।
Yes sir. Yes sir.
y को तो x के साथ जोड़ दिया गया था ना, तो y में तो कोई चेंज आएगा नहीं।
Yes sir.
और अगर हम y को प्रिंट करेंगे तो इसमें कोई भी चेंज नहीं होगा, नो चेंज, सेम एलिमेंट आपको मिलेंगे। बट यहाँ पे देखो क्या है, यहाँ पे y के साथ में x के एलिमेंट को जोड़ा गया है, तो पहले तो y के एलिमेंट्स आ जाएंगे, उसके बाद क्या आएगा, x के एलिमेंट आएंगे और y को प्रिंट भी किया गया है। इस वजह से यहाँ पे b करेक्ट है। आई होप क्लियर समझ में आ गया होगा।
सर अब आ गया।
ठीक है, आगे बढ़े अब। निम्नलिखित स्टेटमेंट का आउटपुट क्या होगा?
D sir.
इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? डी। वेरी गुड, बिल्कुल सही बताया। रिवर्स कर देगा मीन्स ये वन टू थ्री फोर फाइव आ जाएगा, इसका जस्ट अपोजिट हो जाएगा इस तरह से, क्योंकि रिवर्स यहाँ पे फंक्शन यूज किया गया है। तो option D is the right answer. Next question देखिए, क्लास थोड़ा सा फास्ट करेंगे क्योंकि दूसरी क्लासेस, बाकी जो अदर क्लासेस हैं वो थोड़ा सा लेट हो जाती हैं। कई बार आप IoT में वेट करते रहते हैं।
सर
जी बताइए।
सर ये जो एक्सटेंड यक्स और वाई वाला क्वेश्चन बताएँ लैब पे एक बार बता दीजिए, बहुत कंफ्यूजन हो रहा है।
अच्छा, कितने लोग ऐसे हैं जिनको एक्सटेंड वाला कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया? प्लीज बताइए तो हम थोड़ा सा डिटेल में एक्सप्लेन कर दें।
सर ये यक्स वाई और वाई जो इस तरीके से है क्वेश्चन।
चलो देखो देखो देखो, एक लिस्ट बनाते हैं one comma two comma three comma four, एक लिस्ट हमने बना ली है। दूसरी लिस्ट है वाई, इसमें भी कुछ एलिमेंट्स डाल देते हैं five comma six comma eight seven, तीन एलिमेंट्स रखेंगे, ठीक। एक्स डॉट एक्सटेंड कर देंगे और ब्रैकेट में किसको पास करेंगे, वाई को। अब क्या हो जाएगा, एक्स की वैल्यू को अगर हम प्रिंट करेंगे तो क्या हुआ, जिसके साथ में एक्सटेंड करते हैं उसमें अपडेट होता है। ये y के एलिमेंट्स कहाँ पे ऐड हो गए, x के साथ में। बात समझ में आई यहाँ पे? अगर हम y प्रिंट करेंगे तो y में कोई चेंज नहीं रहेगा, y को इसके साथ जोड़ दिया गया है x में, बट फिर भी y तो अलग सेपरेट, उसकी वैल्यू तो बनी रहेगी ना।
जी। जी सर।
अब क्लियर हो गया? और अगर हम यहाँ पे y डॉट एक्सटेंड करते हैं, अब देखो एक बार हम y कर लेते हैं, यही इसी को यहाँ पे
जी सर जी। अच्छा सर ऐसा इसलिए हो रहा
y डॉट इसको देख लो, y को प्रिंट कर देंगे तो अब देखो y के डबल एलिमेंट्स आएँगे। Y में क्या था, फाइव सिक्स सेवन था, तो फाइव सिक्स सेवन और five six seven two times आ जाएगा इसमें। Y में ही y को एक्सटेंड कर दिया गया।
है सर
बताइए।
ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि y जो है बाद में आ रहा है है ना?
हाँ, यहाँ पे फंक्शन है, ये एक्सटेंड क्या कर रहा है, इस लिस्ट के एलिमेंट्स को इसके साथ एक्सटेंड कर दे रहा है, मींस जोड़ दे रहा है, उसके साथ मर्ज कर दे रहा है,
जी सर।
ठीक है।
ठीक ठीक सर, समझ में आ गया।
यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन है सॉर्ट। ये क्या करेगा, एलिमेंट्स को सॉर्ट कर देगा। किस ऑर्डर में सॉर्ट करेगा, मींस इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? जी बताइए जल्दी से।
सर इसका ए आएगा।
बिल्कुल सही, ये आएगा, बिल्कुल सही है। Eleven, fourteen, twenty five, fifty three and sixty two right answer है। वेरी गुड। चलिए अब बाकी लोग जो है अगले क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए, क्योंकि वो तो काफी बेसिक क्वेश्चन था, इसका राइट आंसर बताइए। यस प्लीज जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है।
आंसर ए था सर लास्ट क्वेश्चन का।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, इसका राइट आंसर बताइए।
ट्वेंटी।
टुडे संडे सर ए इसका भी होगा।
ना, इसमें देखो पहले क्या होंगे, नम, नंबर्स को पहले सॉर्ट किया जाएगा।
सर हाँ डी आंसर है।
डी नहीं, गलत, क्योंकि टी पहले आ जाना ना, एस के बाद टी आता है।
तो सी है।
हाँ, सी इज द राइट. पहले नंबर्स को ये क्या करेगा, अल्फाबेटिकली सॉर्ट कर देगा, फिर जितने भी अल्फाबेट्स या स्ट्रिंग्स हैं उनको अल्फाबेटिकली सॉर्ट करेगा। तो यहाँ पे ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, अभी आगे बढ़ेंगे क्योंकि एक हमें और प्रैक्टिकल के साथ क्वेश्चन डिस्कस करना है, इस वजह से ज़्यादा टाइम नहीं दे सकते यहाँ पे। बाकी सभी क्लासेस काफ़ी लेट हो जाती हैं और मे बी IoT की क्लास फिर 10 से 15 मिनट लेट हो सकती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए। रिवर्स किया गया है, यहाँ पे रिवर्स फंक्शन यूज किया गया है, तो क्या होगा अगर हम रिवर्स कर देंगे, इस लिस्ट को रिवर्स कर देंगे तो क्या होगा, ये पहले आ जाएगा, ये पहले नंबर पे हो जाएगा, दूसरे नंबर पे ये हो जाएगा, तीसरे पे आ जाएगा, चौथे पे ये, और ये पांचवे पे आ जाएगा। कुछ इस तरह से पूरी की पूरी लिस्ट हो जाएगी रिवर्स। मीन्स अगर आप देखोगे तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है यहाँ पे, 15, संडे, 53, टुडे एंड 25 लास्ट में आएगा। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक्स डॉट काउंट 25, इसका राइट आंसर बताओ जिसको भी पता है। ये भी फंक्शन अभी अभी मैंने बताया है। आज जितने भी क्वेश्चंस हमने करा दिए, लिस्ट से कोई भी इस तरीके के क्वेश्चंस आएगा 100% आप सॉल्व कर लोगे।
हम्म।
जिन लोगों ने थोड़ा सा सीरियसली इसको समझा है, 100% इसमें से किसी भी टाइप का कोई क्वेश्चन आ जाएगा एमसीक्यू में, आप उसका 100% राइट आंसर दे दोगे। इतना कॉन्फिडेंस आपको आज डेवलप हो गया होगा। तो काउंट क्या करता है जी बताइए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है?
बी थ्री नंबर पच्चीस।
3 आएगा, ठीक है। बाकी लोगों से पूछ लेते हैं। जी आरिफ बताइए, प्लीज जल्दी से बोलिए, बहुत से लोग क्यू में हैं।
बाईस का थ्री सर।
3 आएगा, ठीक है।
जी।
यस रवि बताइए, रवि बताइए जल्दी से।
थ्री सर, क्योंकि थ्री टाइम।
ठीक है, राबिया बताइए। सॉरी रबीना, बाय मिस्टेक मैं नाम थोड़ा सा देखा नहीं मैंने। नेक्स्ट, ठीक है, बिल्कुल सही बताया, इसमें बी आएगा।
ठीक।
बी क्यों आएगा कि 25 यहाँ पे भी है, 25 यहाँ पे भी है और 25 यहाँ पे है, तो ये जस्ट ये वाला एलिमेंट काउंट करता है कि इस लिस्ट में कितने टाइम्स है, तो 3 टाइम्स है, 3 आ जाएगा राइट आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, लेन, ये फंक्शन मैंने नहीं बताया, ये क्या करके आपको देगा? लेन फंक्शन क्या करता है, ये क्या करता है?
चलिए, जैसे कि मैंने यहाँ पे अभी y लेन और ब्रेसेस के अंदर हमने पास कर दिया y, तो हमें आउटपुट क्या मिल रहा है? सिक्स। ये सिक्स क्या काउंट करता है? नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं इसके अंदर। जो काउंट फंक्शन, काउंट फंक्शन से हम स्पेसिफिक एलिमेंट को काउंट करते हैं और लेन फंक्शन से क्या कर सकते हैं, उस
ले
सर लेंथ बताएगा sir seven and
लिस्ट के अंदर number of ji number of elements कितने हैं उसको हम काउंट करने के लिए लेन फंक्शन यूज करेंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है इसमें देखिए नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं, थ्री मीन सेवन एलिमेंट्स है टोटल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, प्लीज अब थोड़ा सा वेट कर लीजिए, क्लास काफी लंबी हो गई। यहाँ पे भी लेंथ निकल के आएगी और हाँ चलो ठीक है, देखते हैं कितने बच्चे इसका राइट आंसर दे पाएंगे। समझदार लोग होंगे उनको समझ में आ जाएगा।
सी सर।
चलो सी, और बताइए, दूसरा रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करते हैं। जी रवि बताइए, प्लीज जल्दी से बोलिए, जल्दी फास्ट, इतना टाइम नहीं मिलेगा।
सर अ,
जी बताइए।
सर मुझे ये वाला क्वेश्चन समझ नहीं आया।
नहीं, इसका राइट आंसर क्या होगा? आपने सेवन बताया ना। चलिए अगली रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करते हैं। जी मैम बताइए right answer.
Option D.
Option D. Ahmed आप बताइए जल्दी से।
सर डी आएगा इसका ऑप्शन।
ठीक है, रवि आप बताइए।
सेवन आएगा सर इसका।
सेवन आएगा। आ, सिर्फ दो, दो लोगों का बिल्कुल सही आंसर है।
नहीं नहीं एक मिनट। हाँ सेवन ही आएगा, सेवन ही रहेगा सर।
अभी तृप्ति मैम के जस्ट बाद हमने किसकी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट की थी? रवि से पहले जिनकी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट की थी, एग्जैक्टली मैं नाम भूल गया थोड़ा सा। हाँ ठीक है, ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। आप लोग थोड़ा सा ध्यान नहीं देते हो। देखो यहाँ पे लेंथ जो कैलकुलेट किया गया उसको प्रिंट थोड़े ना किया गया, प्रिंट तो एक्स को किया गया है। ये जस्ट इसको स्टोर तो किया नहीं गया।
जी सर।
अगर मान लीजिए इसको हम एक वेरिएबल के अंदर स्टोर कर लेते हैं, हमने यहाँ पे एल वेरिएबल बनाया होता और इससे हम इसकी वैल्यू स्टोर कर लेते, फिर जाके यहाँ प्रिंट करते, तब जाके हमें लेंथ की वैल्यू मिलती सेवन। बट अभी क्या किया गया, लेंथ निकाली गई, इसको स्टोर नहीं किया गया, जस्ट क्या किया गया, एक्स की वैल्यू प्रिंट कर देते। एक्स में तो ये है, तो आपको यही मिलेगा ना डी।
जी सर। जी सर।
समझ में आ गया? तो थोड़ा सा एक्टिव रहना जरूरी है, अदरवाइज फिर ऐसे ही आते हुए क्वेश्चन भी गलत करके आएंगे।
जी सर।
इसका क्वेश्चन राइट आंसर बताओ क्या है, इसका राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए।
सर सेम इसका होगा वही।
सेम इसका क्या होगा? ए बी सी डी तो बताइए क्या होगा, सेम तो कुछ भी हो सकता है।
पच्चीस पैंतीस तिरपन पच्चीस।
पहले आप आंसर कैलकुलेट कर लीजिए, फिर आप कॉल रिक्वेस्ट कीजिए।
सर ए होगा।
ये होगा, ठीक है। नेक्स्ट बताइए आप।
Option A.
वेरी गुड, बिल्कुल सही है। देखो डेल भी एक फंक्शन होता है जो एलिमेंट को डिलीट करने के लिए होता है। अब थोड़ा सा होल्ड कर लीजिए, अब थोड़ा सा रुक के आप कॉल एक्सेप्ट करेंगे, इसको समझ लीजिए क्या है। डेल फंक्शन भी एक होता है एलिमेंट्स को डिलीट करने के लिए। तो इसमें आप इंडेक्स नंबर पास करते हो, index number zero one two three four five six. तो ये कौन से इंडेक्स नंबर की वैल्यू को डिलीट करेगा? जिसका इंडेक्स नंबर है थ्री। थ्री में क्या है? ट्वेंटी फाइव, इसको डिलीट कर दिया जाएगा तो क्या बचेगा? Twenty five, thirty five, fifty three, fifty two, thirty five and twenty five. तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, तो ये था आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन। अब एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम हम सॉल्व करना चाह रहे थे, बट ऑलरेडी हमारा टाइम काफी ओवर हो चुका है, बाकी सारी क्लासेस डिले हो जाएंगी, तो इन प्रॉब्लम्स को हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। हालांकि आप सभी के लिए होमवर्क है, इसको आप सॉल्व कीजिएगा और नेक्स्ट क्लास में मैं थोड़ा सा कल रिमाइंड करा दीजिएगा, वैसे हमें याद रहेगा कि इनको हमें सॉल्व कराना है। आपको एक प्रोग्राम लिखना है जिसमें प्राइम नंबर चेक करना है कि वो नंबर प्राइम है, प्राइम नंबर है या फिर नहीं है। प्राइम नंबर वो नंबर्स होते हैं जो खुद से डिविजिबल होते हैं या फिर आप आ, वन से डिविजिबल होते हैं, और किसी भी नंबर से वो डिविजिबल नहीं है, वो क्या होंगे? प्राइम नंबर्स होंगे। और यहाँ पे write program to print even number in a list, किसी लिस्ट में सिर्फ आपको इवन नंबर्स प्रिंट करने हैं। इन दोनों प्रॉब्लम्स को आप एज अ होमवर्क सॉल्व करेंगे, जिसका भी सॉल्व हो जाता है स्नैपशॉट लीजिएगा और अपने ग्रुप में मैसेज कीजिएगा। नेक्स्ट क्लास में हम इनका सोल्यूशन भी बताएंगे। प्रैक्टिकल एग्जाम में ऐसे एग्जैक्टली क्वेश्चंस आएंगे इसी टाइप के, यही सेम क्वेश्चन आएगा मैं नहीं कह सकता क्योंकि ये कोई टीचर गारंटी नहीं ले सकता है कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ वही आएगा। हाँ, कॉन्सेप्ट ये हो सकता है या इस टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं आपके एग्जाम में। तो आप सब इसको सॉल्व कीजिएगा, कल हम इसका सोल्यूशन भी शेयर करेंगे। लाइव क्लास में डायरेक्ट हम इसका कोडिंग करके पूरा प्रोग्राम बना के बताएंगे कैसे सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो बस इस क्लास में इतना ही। मे बी जिन लोगों ने हमारा IoT के कोर्स ज्वाइन किया हुआ है, क्लास आज भी 10 से 15 मिनट लेट हो सकती है, क्योंकि इसके बाद भी हमारी कई सारी क्लासेस शेड्यूल हैं, तो स्विचिंग में थोड़ा सा टाइम लगता है। वैसे 9:30 हमने क्लास शेड्यूल की है, IoT की क्लास होगी, बट पाँच से दस मिनट या मैक्सिमम पंद्रह मिनट तक लेट हो सकती है, तो प्लीज आप सब थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा।
सर पीडीएफ सेंड कर दीजिए उसमें ग्रुप।
हाँ ठीक है, पीडीएफ मिल जाएगी, थोड़ा सा टाइम दीजिए, मैं टीम को बोलता हूँ जैसे कोई फ्री होता है तो पीडीएफ अपलोड कर देगा।
जी सर पीडीएफ नहीं मिल पा रहा इसी वजह।
अपलोड कर दिया है, बाकी सभी क्लासेस के PDF अपलोड हो चुके हैं। इवन और एक और इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ शेयर कर देते हैं, जुलाई 2022 का पेपर सोल्यूशन भी आपके कोर्स में हमने ऐड कर दिया, उसका डिटेल में वीडियो लेक्चर है, उसमें जितने भी आउटपुट बेस्ड क्वेश्चंस हैं उनको भी हमने काफी डिटेल में एक्सप्लेन किया है, प्लस उसकी PDF भी हमने अपलोड कर दी आंसर की के साथ में। आप उस पेपर सोल्यूशन की PDF को देखिएगा, लास्ट में जब जाएंगे तो आपको पूरे हंड्रेड क्वेश्चंस के आंसर कीज मिल जाएंगे। तो जिन लोगों ने अभी पेपर सोल्यूशन की क्लास वीडियो नहीं देखा है, आप अपने कोर्स में जाके चेक कीजिएगा, अलग से फोल्डर मिलेगा आपको, पेपर सोल्यूशन जुलाई 2022, उसमें आपको एक वीडियो दिया गया प्लस एक PDF है, तो आप उसको जरूर देख लीजिए, उससे आपको एक बेसिक आइडिया मिल जाएगा किस टाइप के क्वेश्चंस प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए थे, पैटर्न कैसा था, और प्लस उन क्वेश्चंस को भी आप समझ लीजिए, उससे भी थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा।
सर पेपर दो पैटर्न पे आता है क्या?
जी,
पेपर दो पैटर्न पे बनता है, दो तरीके से, दो
दो पैटर्न पे नहीं बनता है, पैटर्न सेम होता है, सेट अलग अलग बनते हैं।
सेट हाँ।
ठीक है, तो सेट अलग अलग बनते हैं।
जी सर।
ठीक है, तो बस इस क्लास को यहीं पे ओवर करते हैं, और ये एज अ होमवर्क इसको आप सभी को करना ही करना है, इसको सॉल्व करना है।
It's okay sir.
ठीक है, तो IoT की क्लास जैसा कि मैंने बताया थोड़ा सा 10 से 15 मिनट डिले हो सकती है, तो प्लीज पेशेंस बनाए रखिएगा। Thank you, thank you for watching.